हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास 14 इंच का एक Sansui कंपनी का टीवी है। इस टीवी का problem देखूंगा, सॉल्यूशन करके ही बताऊंगा। तब तक हमारे वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का problem क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों जब मैं टीवी को पावर इन करता हूँ, इन करने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर होता है, पावर इंडिकेटर तो जल जाता है, लेकिन टीवी पे जो पिक्चर होना चाहिए वो पिक्चर हमारा नहीं है। क्यों नहीं है वो देख ले, देखने के लिए ये वाला जो पावर बटन है, पावर बटन को दबाने के बाद देखते हैं। देखिए हमारा power indicator बंद हो गया है, मतलब हमारा टीवी स्टैंड बाई मोड से ऑन हो चुका है, लेकिन फिर भी हमारे टीवी पे कोई भी पिक्चर नहीं आ रहा है, मतलब कोई भी लाइट नहीं है, हमारा स्क्रीन पे कोई भी लाइट नहीं है। इसीलिए ये वाला problem को देखेंगे और आप सॉल्यूशन निकालेंगे। ठीक है, मैं पहले टीवी को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ही पता चलेगा कहाँ पे problem हो रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को पहले ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा 14 इंच का ट्यूब, इसका योक कोयल, और ये रहा बेस पीसीबी, और ये रहा मेन पीसीबी। दोस्तों आज का जो problem आया है ये हमारा मेन पीसीबी का problem है, क्योंकि दोस्तों टीवी स्टार्टिंग नहीं है, power indicator जल रहा है, मतलब हमारा पावर सेक्शन सही होना चाहिए। और हमारा स्टार्टिंग, स्टार्टिंग होने के बाद जो हमारा पिक्चर नहीं आ रहा है वो हमारा ई एच टी सेक्शन से भी हो सकता है, हमारा सिस्टम से भी हो सकता है, जो हमारा मेन प्रोसेसर होता है प्रोसेसर से भी हो सकता है, या हमारा रेगुलेटर सेक्शन से भी problem हो सकता है। इसीलिए एक एक चीज़ को चेक करना ज़रूरी है। जैसे पहले पावर सेक्शन का वोल्टेज चेक करेंगे, पावर सेक्शन का हमारा तीन जो वोल्टेज दिया गया है इस पर, वो तीन वोल्टेज को चेक करेंगे तो हमारा सही रहेगा। तो regulator सेक्शन को चेक करने के बाद पता चलेगा कि हमारा कहाँ पे problem हो रहा है। इसीलिए दोस्तों क्या करते हैं, एक एक करके वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। जैसे हमारा टीवी को पावर देने के बाद हमारा 110 वोल्ट बनता है, वो वाला वोल्टेज को पहले चेक करना ज़रूरी है। उसके बाद देखेंगे हमारा आउटपुट सेक्शन पे कुछ problem दे रहा है या और क्या problem है जो हमारा ई एच टी ऑन नहीं हो रहा है। ठीक है, मैं पहले मीटर को मैं ग्राउंड कर लेता हूँ और उसके बाद चेक करेंगे इसका वोल्टेज। दोस्तों मैंने टीवी को पावर दे चुका हूँ और पावर देने के बाद देखते हैं हमारा power indicator on होता है कि नहीं। देखिए हमारा power indicator on हो चुका है और ऑन होने के बाद इसको स्टैंड बाई से रिलीज कर लेते हैं।
देखिए स्टैंड बाई से रिलीज हो चुका है और रिलीज होने के बाद हमारा टीवी पे वोल्टेज क्या है वो देख लेते हैं। जैसे हमारा पहला वोल्टेज होता है जो ईएसटी को सप्लाई दिया जाता है, जाता है 115 वोल्ट ओके है। उसके बाद देखेंगे हमारा इस वाला वोल्टेज जो 12 वोल्ट होता है, 12 वोल्ट भी ओके दिख रहा है। उसके बाद देखेंगे हमारा साउंड सेक्शन का वोल्टेज जो हमारा 12 वोल्ट वो भी सही है। मतलब दोस्तों जो 110 वोल्ट 115 वोल्ट दिख रहा है ये हमारा ईएसटी को सप्लाई दिया जाता है। जो ईएसटी कॉयल को सप्लाई देने के बाद, इस वाला पॉइंट को सप्लाई देने के बाद हमारा हाई सेक्शन ईएसटी को योक कॉयल को ऑन करता है और ईएसटी को ऑन होने के बाद हमारा इस वाला पॉइंट पे 180 वोल्ट बनता है। देखिए इस वाला पॉइंट पे हमारा जो 115 इन हो रहा है ईएसटी को, वही वोल्टेज हमारा आउटपुट भी हो रहा है, जिस पे हमारा 180 से 200 वोल्ट तक होना चाहिए, वो वाला वोल्टेज हमारा वही 115 दिख रहा है। मतलब हमारा ईएसटी चालू नहीं है। ईएसटी चालू क्यों नहीं है उसको देखने के लिए पहले रेगुलेटर सेक्शन चेक करना पड़ेगा। जैसे हमारे इस पे 12 वोल्ट आ रहा है तो हमारा पावर सेक्शन तो वोल्टेज सही दे रहा है। उसके बाद देखेंगे हमारा 5 वोल्ट बनता है कि नहीं। इस वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट मिलता है। जैसे हमारा ये वाला रेगुलेटर का वोल्टेज इनपुट होता है तो हमारा ये वाला रेगुलेटर सेक्शन जो ट्रांजिस्टर दे के किया गया है ये वाला सिस्टम ऑन हो जाता है। और स्टैंड बाई मोड से रिलीज करने के बाद ही ये वाला सिस्टम पे 8 वोल्ट और 5 वोल्ट बनाना शुरू कर देता है। और 8 वोल्ट 5 वोल्ट जब तक सही नहीं आएगा तो हमारा मेन प्रोसेसर नहीं ऑन होगा और प्रोसेसर नहीं ऑन होने के कारण ही हमारा ईएसटी नहीं ऑन होगा। इसीलिए क्या करते हैं, ये वाला तो वोल्टेज हमारा 12 वोल्ट ओके दिख रहा है। उसके बाद देखते हैं हमारा ये वाला जो 5 वोल्ट जो हमारा ट्यूनर सेक्शन को सप्लाई दिया जाता है, देखिए इस पे 0.8 वोल्ट बन रहा है। उसके बाद 8 वोल्ट को चेक कर लेते हैं, 8 वोल्ट कहाँ पे है, इस वाला पॉइंट पे 8 वोल्ट मिलना चाहिए। ये वाला पॉइंट पे जो आई के है, आई के पे भी हमारा 8 वोल्ट नहीं मिल रहा है। इस वाला पॉइंट पे 8 वोल्ट नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है उसके देखने के लिए रेगुलेटर सेक्शन चेक करना जरूरी है। जैसे हमारा ये तो 12 वोल्ट हमारा इन हो जाता है इस वाला ट्रांजिस्टर पे, इस वाला ट्रांजिस्टर पे हमारा 12 वोल्ट इन हो जाता है। और इन होने के बाद दोस्तों ये वाला ट्रांजिस्टर आउटपुट करता है 12 वोल्ट, 12 वोल्ट भी आउटपुट हो रहा है। उसके बाद इस वाला पॉइंट पे आता है जो रेजिस्टेंस लगाया हुआ है, जो 5 वाट का रेजिस्टेंस लगाया हुआ है। इस रेजिस्टेंस के बाद इस वाला पॉइंट पे आने के बाद हमारा 5 वोल्ट बनना था, लेकिन इस पे 5 वोल्ट नहीं बन रहा है।
मतलब ये वाला एट वोल्ट और फाइव वोल्ट का जो रेगुलेटर ट्रांजिस्टर है वो भी ख़राब हो सकता है, या हमारा कुछ सेक्शन है जो हमारा वोल्टेज को दबा रहा है वो वाला सेक्शन को भी चेक करना ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, मैं इसको ढूंढ के आप लोगों को बता देता हूँ कहाँ पे problem हो रहा है। दोस्तों जो मैं बता रहा था, हमारा सिस्टम पे जो फाइव वोल्ट एट वोल्ट नहीं बन रहा है, वो फाइव वोल्ट एट वोल्ट क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि हमारा जो फाइव वोल्ट इस पे आता है, ये वाला फाइव वोल्ट हमारा एट वोल्ट से रिलेटेड कनेक्शन से ही होता है। इसीलिए एट वोल्ट को जब मैंने चेक किया तो एट वोल्ट हमारा नहीं दिख रहा था, एट वोल्ट, इसीलिए ये एट वोल्ट नहीं बन रहा है। उसके बाद देखिए एक चीज़, मैं जब इसको चेक किया था तो ये पे इस वाला पॉइंट पे हमारा वोल्टेज था 8.6, ये वाला पॉइंट पे वोल्टेज आ गया था। और स्टैंड बाय रिलीज करने के बाद हमारा जो सिस्टम पे जो फाइव वोल्ट एट वोल्ट ऑन होना चाहिए, इस पे देखिए एट वोल्ट के जगह पे हमारा इलेवन वोल्ट आ चुका है। और इलेवन वोल्ट आने के बाद हमारा एट वोल्ट का जो रेगुलेटर है, एट वोल्ट का रेगुलेटर हमारा ऑन होना चाहिए, और एट वोल्ट ऑन होने के बाद ही हमारा फाइव वोल्ट ऑन होता है। इसीलिए दोस्तों एट वोल्ट जब तक सही नहीं होगा तो हमारा फाइव वोल्ट भी सही नहीं होगा। इसीलिए दोस्तों क्या किया मैंने, इस सिस्टम को मैंने ऑन ओपन किया। ओपन करने के बाद देखा क्या, हमारा जो एट वोल्ट का जो रेगुलेटर ट्रांजिस्टर है वो वाला रेगुलेटर ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब हो चुका है। जैसे इस वाला ट्रांजिस्टर, सॉरी दोस्तों इस वाला ट्रांजिस्टर, ये वाला हमारा एट वोल्ट का रेगुलेटर ट्रांजिस्टर दिया गया है, ये वाला एट वोल्ट रेगुलेटर ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब हो चुका है। इसीलिए ये वाला रेगुलेटर ट्रांजिस्टर को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद नया वाला एक ट्रांजिस्टर लगाएंगे यही नंबर का। जैसे इस पर नंबर लिखा हुआ है two two three eight three six, two two three six का ये वाला ट्रांजिस्टर था। ये वाला ट्रांजिस्टर को ओपन करने नया वाला एक ट्रांजिस्टर लगाएंगे। लगाने के बाद देखेंगे हमारा सिस्टम पे जो problem था, एट वोल्ट तैयार नहीं हो रहा था। एट वोल्ट तैयार नहीं होने के कारण ही हमारा फाइव वोल्ट नहीं तैयार हो रहा है। इसीलिए एट वोल्ट को ऑन करना, ऑन करने के बाद ही पता चलेगा हमारा फाइव वोल्ट कैसे ऑन होता है। ठीक है, मैं ये वाला ट्रांजिस्टर को नया वाला एक लगा लेता हूँ। दोस्तों मैंने ये पुराना वाला ट्रांजिस्टर को चेंज करके रिप्लेस करके नया वाला एक ट्रांजिस्टर लगा चुका हूँ। देख सकते हैं यही नंबर का सेम नंबर का लगाया हूँ, टू टू थ्री सिक्स का ये वाला हमारा ट्रांजिस्टर नया वाला लगा चुका हूँ। और लगाने के बाद इसको वोल्टेज चेक करेंगे। जो वोल्टेज हमारा बैठ गया था, जो एट वोल्ट तैयार नहीं हो पा रहा था और एट वोल्ट नहीं तैयार होने के कारण ही हमारा फाइव वोल्ट नहीं ऑन था, इसीलिए क्या करेंगे इसको ऑन स्टैंड बाई से रिलीज कर देते हैं। रिलीज करने के बाद देखते हैं इसका वोल्टेज क्या दिख रहा है। जैसे आप लोगों को पता था हमारा एट वोल्ट नहीं बन रहा था, उस एट वोल्ट को पहले चेक करेंगे। जैसे इस वाला पॉइंट पे, इस वाला पॉइंट पे हमारा एट वोल्ट मिल जाता है, लेकिन दोस्तों इसको रेजिस्टेंस देके इसको फाइव वोल्ट बनाया गया है, आईके के लिए सप्लाई दिया गया है। एट वोल्ट बन जाता है हमारा, दिखाता हूँ।
इस वाला पॉइंट पे हमारा एट वोल्ट बन जाता है, जो हमारा इस बार ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया था, नया वाला ट्रांजिस्टर लगाने के बाद 8.9 बन रहा है। उसके बाद देख लेते हैं हमारा 5 वोल्ट जो इस पे मिसिंग था, वो वाला 5 वोल्ट क्या बता रहा है। देखिए 5.2 बन रहा है, मतलब हमारा 8 वोल्ट भी ओके हो गया है, 5 वोल्ट भी ओके हो गया है। उसके बाद देखेंगे जो हमारा इस पे 115 जो इनपुट हो रहा था पावर सेक्शन से, वो वाला पावर सेक्शन के इनपुट होने के बाद ई एच टी ऑन होने के बाद हमारा इस पे जो 180 वोल्ट बनना चाहिए उस पे कितना बन रहा है, देखिए 188 बन रहा है। मतलब दोस्तों क्या हुआ, हमारा ई एच टी ऑन हो चुका है और ऑन होने के बाद हमारा टीवी पे जो स्क्रीन पे कोई भी पिक्चर नहीं था वो वाला पिक्चर भी आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का क्या problem हुआ, जैसे मैंने टीवी को देखा तो मुझे पता चला पावर सेक्शन का जो इंडिकेटर था वो इंडिकेटर तो ऑन हो गया था। उसके बाद मैंने पावर से पावर बटन दबा के उसको स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया और रिलीज कर देने के बाद भी हमारे टीवी पे कोई भी स्क्रीन पे पिक्चर नहीं था। इसीलिए मैंने जब चेक किया तो हमारा रेगुलेटर सिस्टम पे जो 5 वोल्ट और 8 वोल्ट बनता है, पहले तो दोस्तों ये जो हमारा 10 वोल्ट बनता है, 10 वोल्ट से हमारा डायरेक्ट 5 वोल्ट बना के हमारा इफ्रम आईसी को सप्लाई दिया जाता है और इफ्रम आईसी को सप्लाई दिया जाता है 5 वोल्ट और ये 5 वोल्ट ऑन होने के बाद हमारा एच सी एल और एच डी ए ऑन हो जाता है और यही 5 वोल्ट हमारा इसको प्रोसेसर को दिया गया है, प्रोसेसर को ऑन करने के लिए, पहले स्टार्टिंग वोल्टेज के लिए। वो स्टार्टिंग वोल्टेज मिलने के बाद इसका जो स्टैंड बाय पिन है, स्टैंड बाय पिन रिलीज हो जाता है। रिलीज होने के बाद हमारा जो एट टेन वोल्ट को ट्वेल्व वोल्ट को रिलीज आने के बाद इसको एट वोल्ट फाइव वोल्ट तैयार करता है रेगुलेटर सेक्शन और एट वोल्ट फाइव वोल्ट तैयार होने के बाद ये प्रोसेसर को देने के बाद हमारा वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल सेक्शन ऑन हो जाता है। और यही problem था दोस्तों, क्या हुआ, जो 12 वोल्ट तो आ गया था लेकिन इस पे 5 वोल्ट भी आ चुका था फ्रॉम आईसी पे। उसके बाद भी हमारा जो एट वोल्ट फाइव वोल्ट बनना चाहिए था वो वाला एट वोल्ट फाइव वोल्ट नहीं बन पा रहा था। मैंने जब चेक किया तो एट वोल्ट का ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब निकला और एट वोल्ट नहीं बनेगा तो फाइव वोल्ट भी नहीं बनेगा। इसीलिए एट वोल्ट का रेगुलेटर ट्रांजिस्टर मैंने चेंज करने के बाद हमारा एट वोल्ट भी बन गया और एट वोल्ट भी बन गया और हमारा ये फाइव वोल्ट भी बन गया। और बनने के बाद क्या हुआ, हमारा मेन आईसी से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का जो सिंक्स निकलता है, सेंस निकलता है, वो वाला सिस्टम ऑन हो गया है। और ऑन होने के बाद हमारा ई एच टी और वर्टिकल आईसी भी ऑन हो चुका है। और वर्टिकल आईसी और ई एच टी ऑन होने के बाद देखिए हमारा टीवी पे जो पिक्चर होना चाहिए वो वाला पिक्चर भी आ चुका है। मतलब दोस्तों हमारा जो आज का problem था वो पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।